नमस्कार, मैं भाशा और इस समय मैं खड़ी हूँ मनीपूर की राजधानी इंफाल में कांगला फोर्ट के ठीक सामने कांगला फोर्ट जो एक समय मनीपूर की पूरी पॉलिटिस का केंद्र था जब यहाँ पर राजशाही थी यहाँ पर बगल में बहती है इमफाल नदी और यह नदी किस तरह से अनेक राजनितिक उठापटक को देख चुकी है इसका जायजा लेने के लिए हम पहुचे हैं इमफाल यहाँ पर मद्दाता किस तरह से किन किन मुद्दों पर वोट देने का मन बना रहे हैं और मनिपुर जो पूरिये देश और विदेश में Armed Forces Special Powers Act के खिलाफ आंदोलन के लिए लंबे समय तक केंदर में रहा अलग ढंकी परिभाशा आंदोलनों की गड़ता रहा क्या इस बार यहाँ पर चुनाओं में यह मुद्दा है क्या यहाँ पर जमीनी जो हकीकत है वह क्या कह रही है कि भाश्पा जिस तरह से जोड़ तोड़ करके पिशली पांस साल पहले उसने सरकार बनाई थी और जिसका पैसे का जोड़ हर इलाके में हर कोने बर दिखाई द आपके की तरफ है या बाकी पार्टियां जिसमें कांग्रेस एक प्रबल दावेदार है एन पीपी यहां पर दावेदार है जनता दल यू दावेदार है यह सब आखिर मनिपूर के मद्दाताओं को और खास और से इमफाल की राज़निती को किस तरफ ले जा रहे हैं? क्योंकि इंफाल के जरिये ही मनीपुर के जरिये ही भाशपा पूरे उत्तर पूर्व में दूसरे ढंक की राजनिती, दूसरे ढंक का धुरुवीकरन खेलने की तैयारी कर रही है, जिस समय मैं आपसे बात कर रही हूँ, यह बताना बहुत जरूरी है कि RSS का बहुत पुराना क सीधे सीधे महा भारत काल से है, तो आईए देखते हैं कि किस तरह के दाव और किन मुद्दों पर यहां के लोग बात करना चाहते हैं. इस समय हम मनिपूर की राजधानी इंफाल में एक ऐसे शक्स के पास पहुचे हैं, जो किस तरह से मानुदिकारों के लिए लडाई लड़ी जा सकती है, कितना भी मुश्किल दौर क्यों ना हो, बबलु जी की आवाज देश और दुनिया में चारों तरफ रही, वह हुमन र नाम है बबलु लोई तोमबम, मैं आप से जानना चाहूंगी कि आप बतौर मनिपूर नागरिक, बतौर हुमन राइट एक्टिविस्ट, यहां पर क्या मुद्दे हैं, जो आपको लगता है कि होने चाहिए, तो दरसल क्या सीन है हुमन राइट्स का या बाकी जो जमीनी कि राजनिती में कितनी पूश पहुच बनी है? जी, हम लोग ये कोशिश किया है, मनिपूर में जो भी चुनाव चलता है, वो सिर्फ पैसा के हिसाब से, मसल के हिसाब से चलते जा रहा है, तो हम लोग ने इस बार सिबिल ससाइटी के लोग एकते होके, हम लोग ने ये सोच है कि हमारा आम जनता का लोग जो मुड़े जो है, उसको थोड़ा ये इलेक्शन में भी, ये इलेक्शन केमपेन में उसको थोड़ा बहुत उसके उपर चर्चे करें तो हम लोग का फैदा होगा, इसलिए हम लोग जो अलग अलग सिबिल ससाइटी के लोग अलग मुड़े जो काम कर रहे है, वो सब एकथे करके हम लोग ने नवेंबर में जो मैनिफेस्टो आने से पहले पुलिटल पार्टी का, एक पीपल्स मैनिफेस्टो हमने ख़रा करके रखा है, इसमें 27 पॉइंट्स दे रखा है, अलग-अलग मतलब थिम से, चाहे वो हुमन राइट्स हो, विमिन्स हो, ड्रक का समस्या हो, फार्मर का इशू हो, एकरिकल्चर का क्राइस हो, यूद का प्रॉबलम हो, यह सब एकथे करके हमने 27 नवेंबर में हमने यह रिलीज किया है, और सारे पॉलिटिकल पार्टी को हमने यह दे रखा है, और बोला है हम लोग एक दायलोग करना इसका कितना असर पड़ा? मैनिफेस्टों का अलग-अलग मुड़े पे हम लोग बात्ची चडचा चला है, तो क्या आपके लिए कैसे रहे बीजेपी के पांस साल? देखिए, बीजेपी का पहले तो बहुत यूफोरिया था, कॉंग्रेस का 15 साल रहने से एक फ्रेश आइडिया आने का बहुत लोग एक्सपेक कर रहे थे, मगर दीरे दीरे ये हम लोग देखते जा रहे हैं कि ये अपना सिविल सॉसाइटी का सिविक स्पेस जो है, इन्टी बीजेपी का उपर पे मतलब काम कर रहे है, देखिए, मनिपूर का पॉपुलेशन इंडिया का एक परसेंट भी नहीं है, हाफ परसेंट भी नहीं है, 0.4 परसेंट है, मगर अनलोफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन के अंदर कितने लोग कबजे किया है, देखे तो आप नेशनल क्राइम बीरो रिपोर्ट में देखे तो हम लोग 32 परसेंट है, तो 0.4 परसेंट इंडिया का नेशनल सिक्यूरिटी के जो लिजिसलेशन के अंदर वो कबजे किया है, 32 परसेंट है, तो अपना मतलब सिविल ससाइटी का स्पेस तो पुला कॉलाप्स किया हुआ है, कई लोग को आप किया है, और कई लोग जो रिजिस्स किया है, उसको तो कि AFSPA का मामला, जो सबसे खौफनाक कानून है, जिस पर मनिपुर की पूरी राजनिती एक समयर्टी की रही, बहुत अगड़ा अंदोलन चला, वह क्या इन चुनाओं में कोई मुद्दा है, जो किलिंग्स एक मुद्दा रही है, वो एक कोई मुद्दा बन पाया है क्या? इनका वोट मांगने के लिए चलेगा, और उसका जीने का हक जो है, वो तो छीनेगा, यह तो कॉंट्रडिक्शन होता है ना, तो the very fact that BJP ने इनका मैनुफेस्टों से मैंशन नहीं क्या है, इतसेल्फ एस बिक इस बिक इशू, जो कॉंशियस वोटर है, वो लोग तो बहुत नफरत है, ऐसा freebies देके हमारा वोट को खरिदने का कोशिश कर रहे है, उसकी बगार एक clear policy जो dignity and respect पीपल को देने वाला और एक perspective देने वाला policy का framework रखे तो वो सोच समझ वाले voters तो उसमें ज्यादा ध्यान दे रहे थे और वेरी अनफॉर्चनेटली यह जो freebies, चोटे मोट बाद दो gas cylinder, scooty for college going girls, यह तो बहुत ही हमारे खयाल से low level का politics चल रहा है, तो एक और चीज जो मैं आप से जानना चाहते हूं कि drugs को लेकर, मनीपुर पूरा एक तरह से drug economy में फसा हुआ राज्य है, और यहां पे जो सीमा मिलती है, उसको लेकर भी बहुत तगड़ा एक पूर रैकेट चलता है, और हमने देखा कि किस तरह से उस सम्मूह ने भी खुल कर बोला कि BJP को वोट दो, और अगर BJP को वोट नहीं दोगे तो बहुत परिणाम होंगे, जिस पर election commission ने भी कुछ नहीं किया, लेकिन इस तरह से खुल कर उस drug cartel का सीधे सीधे BJP के पक्ष में आना क्या कहता है? कि BJP टिकेट मिल रहे है, वो लोग अभी openly बोला गया है कि वो लोग BJP को support कर रहे हैं और BJP में वोट नहीं देगा इनका community आडमी लोगों को, उसको consequence मिलेगा, direct threat openly दे रखा है, मगर अपसोस की बात यह है कि यहाँ पर government भी उसकी उपर case fine नहीं कर रहे है, ECI भी action नहीं ले जब तक इतना open threat militant लोग से एक पुरा community को threat करेगा और उसमें action नहीं लेगा तो free and fair election कहा होगा अचा यह बताएं कि AFSPA कोई मुद्दा है क्या इन चुनाओं में पहली बार हुआ आसपा, पहली बार हुआ है कि Armed Forces Special Power Act पर तमाम political parties ने अपने घोशना पत्र में कहा कि वो हटाएंगे, सिर्फ भाशपा ने नहीं कहा, तो क्या कोई मुद्दा बना ही है? मगर पहली बार हो गोडहित अपने अफवा हुआ है grasses Ina पहली बार ही है पहली बार ही है ऍसक्तुनाओं मगर्भ द की बारी कोई मर्क्स साफब्सक्तुनाओं पहली कि आपका क्या नाम है और आपके हिसाब से चुनाओं में क्या मुद्दे होने चाहिए थे एक्ट्यूलिए इंप्लोईमेंट डिवल्मेंट जो रिलीजन का ये मतलब पॉदराइशन इस नोट भी तर इसू यह मेंशाद डिवल्मेंट पे रोजगार रोजगार पी बार होना साहिए और यह अभी जो अभी जो अमलों का दिशा पे जा रहे हैं बिलकुल से गलत दिश करें बदाबर यूद्ट व्याद बाट एक यह जाना आप जा रहा है कि विद्व और जाना उच्ट कि दोनेकि यह जिसतार का महाल बन गया है कंभी बीजेपि में होते हैं कभी कॉंग्रेस में होते हैं और अभी बीजेपि ने एफस्प्रिया को भी भी मुद्दा नहीं ब हिरे लिए पोई कोई आईडियोलोजी ही नहीं होता है लिए अपई पीज़ाद से पीछा ओस्रमए अपसे बग्ता रहता है तो कोई आईडियोलोजील नहीं है और मुझेन यह सुन्परदूली करेंडी नाई यह पिपलार एक्वेली गिल्थी इसम ताइम यह पोलिटीसिन जाहाल बुल्चित यह क्या यह इशूज एक्ट्रजुरिशल किलिंग के इशूज जो आप तमाम लोग मिलके लड़ रहे हैं वह इंग प्यास का यह प्याओ क्या विल्ठी इन भेशिता करना यह एक्ट्णनों के दिसलिपने घूड़ मिलके बुल्चित के चाहाँ करना कि तोफ तो ऐसे विन भी औभ हैं but within these five years BJP government did not do anything about this extrajudicial killing like to remove armed forces special power act or to give prosecution sanction to the cases which is involved armed forces special power act this central government and state government they didn't support us in every field like fighting in the cases or about the journey of our struggles anything they didn't support us until today yeah in my in my view the upcoming election will be more power by the BJP I think people's at least five years is gone but next five years will be ruling by the BJP I think what are the reasons for it Q Bhajpa ko hi wapas lok chunenge but most of the people didn't like the this BJP but you know they are many money power and muscle power because of that God they are pressuring to but the center is now is in power so maybe is Manipur will be coming if the center is power Manipur will be surely coming ruling by the BJP so no chance for the Congress I think no hope for Congress What is your name and how do you see your mother's struggles and what are you studying? I am Avinas Niktokzam my mother was struggling since 2009 and my father left us when we are six years old and it's unfortunate that we are we are we are we are we are not we are left by fake encounter we don't we don't deserve this kind of fake encounter as yes yes we are youth we will sense when when we are grown up and we will modify the culture of fake encounter as well as a first part and we we don't deserve this anymore so one direct question you are young now the BJP who is running uh ruling uh Manipur they have not placed uh removing AFSPA in their demand so why you think that this will uh people should be angry about it whether people are angry about it yeah uh sure it will be angry yes uh as we all know that uh from from us uh from fake encounter 1500 more than people are killed so BJP government have to know that AFSPA should not be there in Manipur as well as north east it should be taken out from the north east Manipur ki dhwaniya joh aap ne suni joh aap ne suni joh aap ne suni wye bhoot saaf hain yee aawaze bhoot chun kar humne aap tuk pahuncha hi hain aur jaan buch kar humari manshah thi ki aap in aawazo ko bhoot dhyan se sune kiyo ki yee wye aawaze hain joh aksar corporate media ki bheed mee chaka chondh mee vigyapuno mee kho jati hain yee wigyapuno bharati jantah party bhaashpa ne jis ki command bhoot bade peyamane par kud pradhan mantri ne sambhal rakhi hai kud amishah yaha sambhal rahe hai kud bhaashpa adhyaaksh ki photos laghi hoi hai aur jis tarha ka prachar har ilaqe mee dikhai dhe raha hai puri ki puri tarha bhaashpa prachar mee ághe hai paise mee bhaashpa ághe hai lekin jin muddho ko yehaan ke loog lambde sameh se u'tha rhe hai wyeha nadharat hai bhoot zaruri hai aapka aur hamara soshna ki aakhir manipur mee joh rajnitik partyyaan hain usmeen sirf bhaashpa hii kiyo armed forces special powers act ke bare mee kooi commitment nahi karna chahati jabki baki tamam rajnitik dalo ne aapne ghošna patr mee is baat ka aelan kiya ki woha is khofnaak kanun se nijat dilayegi manipur ko yeh sarae sawal kis tarha se dhekhe jane chahiye kis tarha se manipur ki jantah dhek raha hai aur jab woha kahti hai bade peyamane pere ki manipur sahit pure uttarpure ko kendr ke išaray pe chalna pade ta hai to yeh bhoot bada sawal hamaray federal structure sanghiya dhaache pere hai ae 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 ae